नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, वैकेंसीज एक बार फिर से यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई, अलग अलग पोस्ट पे रिक्रूटमेंट जारी हो चुका है। इसमें दोस्तों स्टाफ नर्सेस के लिए वैकेंसी यहाँ पे रहेंगी, साथ ही साथ LAB TECHNICIAN की पोस्ट है, PHARMACIST की पोस्ट भी इसमें यहाँ पे रहने वाली है और भी अदर मीन्स अलग अलग तरीके के पद भी इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए। नंबर ऑफ vacancy यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो बताना चाहता हूँ 200 से भी ज़्यादा पदों को इसमें यहाँ पे शामिल किया जा रहा। मेल फीमेल, महिला और पुरुष दोनों इन वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए दोस्तों आप लोगों को ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना होगा। तो सबसे पहले आप सभी लोग यहाँ पे हेडिंग पढ़ें। ये जो रिक्रूटमेंट यहाँ पे जो जारी हुआ लिखा हुआ है the administration of union territory of Ladakh. दोस्तों Ladakh autonomous hill development council Leh, इनके द्वारा ये रिक्रूटमेंट आ चुका है। कुछ ही समय पहले ये जानकारी ऑफिशियली आपको वेबसाइट पे प्रोवाइड कराई जा रही। तो दोस्तों पूरी जानकारी वीडियो में कवर करेंगे, इस वीडियो को लास्ट तक देखें, पूरी इन्फॉर्मेशन जानकारी आपको इसमें मिल जाएगी। तो सबसे पहले कौन-कौन सी पोस्ट इसमें शामिल की गई, कितने पद हैं, तो ये जानकारी सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो दोस्तों देखिए ये जो भर्ती विज्ञापन है कुल मिला के 29 पेज का है, 29 पेज की ये PDF फाइल है और सभी तरीके के पद हैं। सबसे पहले मैं आपको नर्स की वैकेंसी की जानकारी आपको दे देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे, अ, लिखा हुआ है जूनियर नर्स, तो जूनियर नर्स है ये डिपार्टमेंट आपको बता दिया गया। जूनियर नर्स के 3 पद इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए। क्वालिफिकेशन में देखिए क्या मांगा जा रहा है, ट्वेल्थ हो आप लोग साइंस सब्जेक्ट में, बायोलॉजी, अ, आपके यहाँ पे फील्ड होनी चाहिए, मीन्स फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में, और डिप्लोमा इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा है Nursing में, और आप लोग इस वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। और इसके लिए दोस्तों आपको रिटन टेस्ट आपको ये लिया जाएगा। इसके बाद आपको बताना चाहता हूँ इसमें PHARMACIST के लिए भी वैकेंसी आ चुकी है। तो देख सकते हैं वेटरनरी PHARMACIST के लिए पोस्ट है, 4 पद इसमें शामिल कर लिए गए। ये डिपार्टमेंट का नाम आपको बताया जा रहा। ट्वेल्थ क्लास आप लोग, अ, पास हो साइंस सब्जेक्ट में, मेडिकल, अ, फील्ड में, और दोस्तों इसमें भी आप लोगों का रिटन टेस्ट लिया जाएगा। इसके बाद देख सकते हैं PHARMACIST की और भी वैकेंसी है, जूनियर PHARMACIST, इसमें 6 पद इसमें शामिल कर लिए गए ये डिपार्टमेंट के तहत। और इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी जा रही ट्वेल्थ क्लास पास हो साइंस सब्जेक्ट में, बायोलॉजी सब्जेक्ट में, और डिप्लोमा अगर आपके पास है फार्मेसी में, बिल्कुल अप्लाई करें, और रिटन टेस्ट इसमें आप लोगों से इसके लिए लिया जाएगा। अब दोस्तों देखिए बाकी की जो यहाँ पे बची कुछ ही पोस्ट है, mechanic, electrician, fitter, tin smith, generator operator, तो ये पद भी इसमें शामिल किए जा रहे हैं। आईटीआई कैंडिडेट्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Electrician, wireman, painter, plumber, driver grade 2 और फीमेल मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर। तो देखिए एम M P H W की यहाँ पे वैकेंसी है फीमेल कैंडिडेट के लिए, इसमें तेरह पद शामिल कर लिए गए हैं और इसमें मैट्रिक दसवीं कक्षा पास हो, इसी फील्ड में आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। ट्रेनिंग कोर्स आपका यहाँ पे एम पी एच डब्ल्यू का मांगा जा रहा है और रिटन एग्जाम इसमें आप लोगों का लिया जाएगा। और भी इसमें पोस्ट है वर्कर, वर्क सुपरवाइज़र और अगली जो पोस्ट है कंडक्ट्रेस, तो ये पोस्ट भी इसमें यहाँ पे शामिल की गई है। और देखिए ऑर्डरली, यहाँ पे अटेंडेंट, डार्क रूम अटेंडेंट, चौकीदार, ये सभी तरीके के पद हैं। 114 पद इसमें शामिल कर लिए गए और सिर्फ इसमें आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास पास होना ज़रूरी बोला गया है। और भी दोस्तों देखिए इसमें पोस्ट है रिसेप्शनिस्ट की है और प्रोजेक्शनिस्ट की भी पोस्ट है। तो ये देखिए एक पद है इसमें यहाँ पे एक पद इसमें भी रहेगा। PHARMACIST की जानकारी दे चुका हूँ, नर्स की जानकारी ऑलरेडी मैं आपको दे चुका हूँ। आखिरी में जो बचते हैं देखिए स्टीवर्ड और junior cultural assistant, wild life guard और लेबोरेटरी असिस्टेंट। तो इसमें जो है आपको ट्वेल्थ क्लास पास होना ज़रूरी है और संबंधित जो भी आपकी यहाँ पे क्वालिफिकेशन होनी चाहिए पोस्ट से संबंधित वो उसमें आपको यहाँ पे हो और रिटन टेस्ट इसमें आप लोगों का लिया जाएगा। अब यहाँ पे देखिए सवाल ये उठता है कि क्या सभी स्टेट्स के कैंडिडेट इस वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे या फिर नहीं। तो इसके लिए मैं आपको एक पॉइंट आपको यहाँ पे बता देता हूँ जो यहाँ पे लिखा हुआ है सबसे ऊपर। तो यहाँ पे देखिए फोर्थ नंबर का पॉइंट है, लिखा है रेसिडेंट क्राइटेरिया। तो लिखा है candidate must be a resident of Leh district and must possess a resident certificate as per the format annexure five. तो एनेक्सर फाइव जो नीचे की तरफ आपको फॉर्मेट दिया गया इसके मुताबिक आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए और लेह डिस्ट्रिक्ट का आपको निवासी होना ज़रूरी बोला गया है, रेसिडेंट होना आपको ये ज़रूरी बोला गया है। तो सिर्फ यहाँ पे जम्मू कश्मीर वाले जो लेह डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट्स हैं वो इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट भी आपको बता दी गई 18 टू 42 ईयर्स उम्र आप लोगों के लिए इसमें आप पे रखी गई और S C S T E W S P W D E S M ये सभी कैंडिडेट्स के लिए एज में आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा, आयु में छूट आपको यहाँ पे दे दी जाएगी। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं आपको अप्लाई किस तरीके से करना है, लास्ट डेट क्या रहेगी। तो अप्लाई करने के लिए मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। ऑफिशियल वेबसाइट आप लोग यहाँ से देख सकते हैं और ऑनलाइन जो एप्लीकेशन है एक दिसंबर 2022 शाम के चार बजे से शुरू हो चुके हैं और इकतीस दिसंबर शाम के मीन्स रात के ग्यारह बजे तक जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो करीब करीब एक महीने का समय आपको दे दिया गया है और इसके बाद जो है आपको एग्ज़ाम की डेट के बारे में जानकारी दी जाएगी। तो समय समय पर आप लोग जो है वेबसाइट विजिट करते रहें। तो ये अपडेट कैसा लगा पूरी जानकारी मैंने इसमें आप पे कवर की। बाकी आप लोग नोटिफिकेशन पूरा रीड कर लेना, एग्ज़ाम का सिलेबस क्या रहेगा, एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा, ये सारी जानकारी इसमें आपको इसी नोटिफिकेशन में मिल जाएगी। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हर वैकेंसी की जानकारी हम आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराएंगे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें। हर वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.